हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Puzzle Quiz and Fun में, एक नया दिन और एक नई पजल। तो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आज एक बहुत ही पॉपुलर पजल। ये काफ़ी पॉपुलर पजल है और साथ ही साथ इसका आंसर भी काफ़ी ईजी है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करें हम आगे बढ़ते हैं पजल की तरफ और देखते हैं कि क्या है आज की पजल में। तो दोस्तों ये रही पजल आपके सामने। इसमें क्या है कि 101 कॉइन्स हैं, सिक्के हैं, 101 कॉइन्स, जिसमें से एक कॉइन जो है डिफेक्टिव है, या फिर कह सकते हैं ऑड है, या फिर कह सकते हैं फेक है। मतलब या तो वो हल्का हो सकता है या तो भारी हो सकता है। बाकी 100 के 100 स्टैंडर्ड कॉइन है, उनका वेट बराबर, दिखने में भी एक जैसे हैं, उनका वेट भी बराबर है, वो डिफेक्टिव नहीं है। सिर्फ एक है जो डिफेक्टिव है और हमको ये पता करना है कि वो लाइट है या हैवी है। और हमारे पास सिर्फ दो अटैम्प्ट हैं, हमारे पास सिर्फ दो चांस हैं। और हम क्या करेंगे, इस तराजू का यूज़ करेंगे, टू साइड weighing machine, ठीक है, टू साइड पेन। तो हमें इसका यूज़ करके सिर्फ दो अटैम्प्ट्स में बताना है कि वो कॉइन हल्का है या भारी है। हमको ये नहीं बताना है कि वो कौन सा कॉइन है, हमको सिर्फ ये बताना है कि वो हल्का है या भारी है। तो चलिए दोस्तों, स्क्रीन पॉज करिए, थोड़ा दिमाग लगाइए, ब्रेन की एक्सरसाइज करिए और बताइए इसका आंसर क्या है, और देखते हैं कि आपका आंसर मेरे आंसर से मैच होता है या नहीं। तो मिलते हैं थोड़ी सी देर में। तो दोस्तों ये रहा आपके सामने सॉल्यूशन विद डिटेल्ड explanation. और ये जो सॉल्यूशन है काफ़ी ईजी है, मैंने बहुत सिंपल सॉल्यूशन लिया है। और मैं आपको बताता चलूँ कि इस पजल के मल्टीपल सॉल्यूशंस हो सकते हैं, बहुत सारे सॉल्यूशंस हो सकते हैं। तो देखते हैं हमारा सॉल्यूशन क्या है। हमने क्या किया है, हमारे पास जो 101 कॉइन्स हैं हमने उनको तीन ग्रुप में डिवाइड किया। ग्रुप ए जिसमें 50 कॉइन्स हैं, ग्रुप बी उसमें भी 50 कॉइन्स हैं, और ग्रुप सी जिसमें सिंगल कॉइन है। ठीक है, हमने तीन ग्रुप में डिवाइड किया, A B C 50 51, 50 51, sum is 101। तो हमारे पास 101 कॉइन्स हैं। तो सबसे पहली बार हम क्या करेंगे, जब पहली बार हम जब तराजू का इस्तेमाल करेंगे तो ए और बी को कंपेयर करेंगे, आपस में तौलेंगे। एक साइड में ए मतलब 50 कॉइन्स रखेंगे, दूसरी साइड बी मतलब 50 कॉइन्स रखेंगे और उनको हम तौलेंगे। तो जब हम तौलेंगे तो तीन सिनारियो बन सकते हैं। पहला scenario A equal to B, मतलब कोई भी पड़ला ऊपर नीचे नहीं गया, ए और बी के कॉइन बराबर वेट के हैं, 50 इधर 50 इधर, कोई ऊपर नहीं गया कोई नीचे नहीं गया। दूसरा हो सकता है ए ग्रेटर देन बी, मतलब ए वाला पड़ला भारी है वो नीचे चला गया, बी वाला हल्का है ऊपर चला गया। तीसरा सिनारियो बन सकता है ए लेस देन सी, मतलब ए वाला पड़ला हल्का है वो ऊपर चला गया, और सॉरी मुझे यहाँ पर बी लिखना चाहिए था, मैंने सी लिख दिया। ठीक है, तो ए लेस देन बी मतलब ए हल्का ऊपर चला गया, बी भारी नीचे चला गया। यही तीन सिनारियो बन सकते हैं। तो हम तीनों सिनारियो वन बाई वन देखते हैं। पहला scenario A equal to B, तो इसमें क्या हुआ, ए इक्वल टू बी में 50 के 50 कॉइन जो ए है और 50 के 50 कॉइन जो बी में है वो स्टैंडर्ड है, क्योंकि पड़ला ऊपर नीचे नहीं गया। इसका मतलब जो डिफेक्टिव कॉइन है, जो फेक कॉइन है, वो ग्रुप नंबर सी में है, और ग्रुप नंबर सी में हमारे पास सिर्फ एक कॉइन है। तो अब हम क्या करेंगे, ये बहुत, ये पार्ट बहुत ईजी है। इसमें हम क्या करेंगे, कोई भी एक कॉइन ले लेंगे, या तो ए से या तो बी से, मतलब इन 100 में से सिर्फ एक कॉइन ले लेंगे, उसको हम इस एक कॉइन के साथ तौलेंगे। तो हमको मालूम है डिफेक्टिव यही है, तो या तो ऊपर जाएगा तो ये हल्का होगा, नीचे जाएगा तो भारी होगा। तो हम बता सकते हैं कि कॉइन हल्का है या भारी है। ठीक है, I think it is clear.
Second scenario, A greater than B. तो हम यहाँ देखते हैं हम क्या कर रहे हैं। सेकेंड बार में हम क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे ए ग्रुप को in two equal parts. Okay, A को हम टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, मतलब 50 जो कॉइन्स हैं 50 को 25 और 25 दो ग्रुप में डिवाइड कर देते हैं, उनको नाम देते थे ए वन ए टू। ठीक है, तो हमने ए वन ए टू में डिवाइड कर दिया ए को 25 प्लस 25। तो हम सेकेंड राउंड में क्या करेंगे, ए वन ए टू को आपस में तौलेंगे। तो देखिए जब हम ए वन और ए टू को 25 और 25 को तौलेंगे तो दो सिनेरियो बन सकते हैं, एक हो सकता है बैलेंस, एक हो सकता है इम्बैलेंस। तो पहले बैलेंस समझते हैं। बैलेंस में क्या होगा, 25 और 25 बराबर हो गए, इसका मतलब कि वो कॉइन जो डिफेक्टिव कॉइन है ए ग्रुप में नहीं है, तभी वो 25 और 25 बैलेंस हो गए, कोई भी पड़ला ऊपर नहीं गया, कोई भी नीचे नहीं गया। इम्बैलेंस में क्या होगा, एक ऊपर चला गया, एक नीचे चला गया। ठीक है, चलिए हम समझते हैं ए ग्रेटर देन बी वाले केस में जो सेकंड केस है, इस, ये जो सेकंड केस है इसमें क्या होगा, अगर बैलेंस हो गया इसका मतलब कि वो बी में है, बी में है इसका मतलब वो लाइट है क्योंकि ए ग्रेटर देन बी है। ठीक है, अगर इम्बैलेंस हो गया इसका मतलब वो ए में ही है, इसलिए वो होगा हैवी क्योंकि ए ग्रेटर देन बी। ठीक है, I hope it is clear. A greater than B scenario जो हमारा सेकंड सिनेरियो है, अगर वो बैलेंस हो गया इसका मतलब वो ए में नहीं है, वो बी में है, और बी में है तो वो लाइट है क्योंकि ए ग्रेटर देन बी। अगर इम्बैलेंस है तो ए ग्रुप में ही है तो वो होगा हैवी क्योंकि ए ग्रेटर देन बी। इसी तरह से हम तीसरा सिनेरियो समझते हैं, ए लेस देन सी। अच्छा, मैंने गलती से यहाँ पर भी सी लिख दिया था, माई मिस्टेक। तो A less than B case में क्या होगा, जो हमारा तीसरा केस है, अगर बैलेंस हो गया, ए ग्रुप ए वन और ए टू बैलेंस हो गए, इसका मतलब कि वो बी ग्रुप में है, बी ग्रुप में है इसका मतलब वो हैवी है because B is heavier than A. अगर इम्बैलेंस हो गया इसका मतलब वो बी में नहीं है, वो ए में है और वो होगा लाइट क्योंकि ए लेस देन बी। ठीक है, तो ये रहा सॉल्यूशन। तो मैं आपको बताता चलूँ, इसका सिर्फ एक सॉल्यूशन नहीं है, आप चाहें, आप चाहें तो इसको 33, 33 और क्या बचा 35 ऐसे भी कर सकते हैं, और भी डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो बना सकते हैं। तो अगर आपको इसके अलग अलग सॉल्यूशंस मालूम हैं तो ज़रूर पोस्ट करिए ग्रुप में, मैं ज़रूर देखना चाहूँगा। और अगर आपको मेरा सॉल्यूशन अच्छा लगा तो please like, share and subscribe this video. और हम मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई पजल लेकर के। तब तक के लिए जय हिंद and good bye, thank you.